दोस्तो गांदी शांती पुर्सकार गीता प्रेस गोरखफूर को परदान किया जाएगा इस घोशना के बाद ही इसको लेकर राजनीती भी शुरू हो गई है कॉंग्रेस ने इस फैसले की तीखी अलुचना की है कॉंग्रेस नेता की ओर से इसे मजाग बताया गया और इस फैसले पर सवाल खड़े किये गये हैं दोस्तो अगर बात की जाए गीता प्रेस की तो हिंदू धर्म की सबसे ज्यादा धार्मिक किताबों को परकाशित करने का श्रे अगर किसी को जाता है तो वो गीता प्रेस को ही जाता है गीता प्रेस के कारण ही असान वो सरल भाशा में सभी धार्मिक किताबें समाज में मौजूद हैं जिन्हें हर कोई पढ़ता है और सीखता है गीता प्रेस दुनिया के सबसे बड़े परकाशकों में से एक है गीता प्रेस 14-15 भाशाओं में अपनी पुस्तकों को परकाशित करता है अब तक गीता प्रेस ने 41 करोड पुस्तकों का परकाशन किया है इसमें 16 करोड प्रतियां भगवत गीता की है वहीं गीता प्रेस ने राम चरित मानस, रामायन, तुलसी दास के कई साहित्यों को परकाशित किया है शिप पुरान, गरुड पुरान, पुरान की करोडों किताबे गीता प्रेस द्वारा परकाशित की जा चुकी है और दोस्तों गीता प्रेस ना तो चंदा मांगती है और ना ही विग्यापन करके कमाई करती है समाज के लोग ही गीता प्रेस के खर्चों को चुकाते है परदान मंतरी नरेंदर मोदी की अध्यक्षता वाली जूरी ने 2021 के गांधी शांती पूर्सकार के लिए सर्व समत्ती से गीता प्रेस गोरखपूर को चुना है लेकिन कॉंग्रेस महासच्चिव जैराम रमेश ने कहा कि ये फैसला वास्तों में एक मजाहक है तथा सावरकर एवं गोट से को पूर्सकार देने जैसा है दोस्तों आप लोगों का इस पर क्या कहना है? क्या कॉंग्रेस सच में राजनिती कर रही है? क्या गीता प्रेस को ये पूर्सकार मिलना चाहिए? अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा